नमस्ता दोस्तों, आज मैं आपको STP pump के बारे में कुछ जानकारी दोंगा, तो इसमें हम जो है, इसके external पार्ट और internal पार्ट क्या के होते हैं, उनके बारे में जानकारी लएगे, और यह हमारा जो pump है, वो किस टाइप चे बर्ग करता है, तो उसकी बर्गिंगी मैं आज जाने के लिए यहां पे पुली लगा होगा है, पुली जो है हमारा इसमें अंदर में एक क्रेंग साथ है, ठीक है, मैं आपको क्रेंग साथ भी खोल के दिखाऊंगा, तो हम पहले इदर देख लेते हैं इसका, यह जो दिख रहा हुँ, यहां पे इसका inlet port है, तो यह जहां हमारा section pipe लगेगा, यही से हमारा pump यहां पे सक करेगा, तो यह जो है, यह जो ब्रास का बना होता है, फिर next part हम देखते हैं इसमें, जो हमारा inlet के बाद यह वाला जो port है, यह हमारा slender है, खीक है, इसमें जो हमारा slender के अंदर ही इसमें plunger लगे होते हैं, यहां से दिख रहा है, तो इसी से जो grease है, हमारे plunger को lubricant करने के लिए, वहाँ पे मिलता रहेगा, आपको यहां पे दिख रहा होगा, यह प्रेसर गेज लगा हुआ है, इसमें जो है, अन्रेट बार का एक प्रेसर गेज लगा हुआ है, तो इस pump का जब हम इसको चलाएं यह फील्ड में, तो उ यहां पे एक आपको दिख रहा होगा थ्रेड बना हुआ है, तो यहां पे हमारा overflow pipe connect होता है, और overflow pipe की रास्ते में ही यहां पे दिख रहा होगा आपको एक pressure regulator wall लगा हुआ है, इस pressure regulator wall से ही हम pressure को कम या ज्यादा कर सकते हैं, इधर हम अगर इसको rotate कराते हैं तो यह हमारा pressure pump का, उस pressure को क्या करेगा, जैसे हमने 20 kg का pressure set कर दिया, तो हमारा pressure है वो fluctuation ना आए उसमें, क्योंकि pump के आप हम लोड और no load पे क्या होंगे, fluctuation आएगा, तो यहां पे pressure रहेगा उसको maintain करके रखेगा, वो हमारा ज्यादा उसमें variation या fluctuation नहीं आएगा, इस pump का जो हमारा working pressure है जो हमारा इतना पाट जो हमारा क्रैंगेस है, इस क्रैंगेस के अंदर जो हमारा यहां पे डगा हुआ है, तो हमारा बेरिंगेस लगे हुए, उस bearing को lebrican करने के लिए स्में हम oil वरते है, तो उस oil का level दिखाने के लिए यहां पे लेवर novelty perый mol प्राइज लग हो गा है, तो कि यहांपर दिख रहोगा हो यह फ्रेंकेस कबार है कर दिए क्लिक बार निकालने कर दिए वह हुआ है । क्लाइश के आम पर हुआ है इसे हमें ऑइल करते हैं तक गढ़ने प्रिट करते हो इसे हम dealer होआग आपको निकालने के चलने हैं 9, 2, 3 इसमें 3 नोन रिटन वाल लगे roz Siya जो यह अंदर जाने तो देंगे लेकिन बाफस बापस बाहर माले रही है कि अजये निए अगा किषनें के लॉकरं कि दिए वोन के लेंकों आधकोई fan लोक करने केकलाओ पूरिया स्प्रेट के लगए यह थे कुछ कीः के लुग के लिए ने यहीरणुयस टाइट करके रखा हुए तेस्प्रेटा मैं पीज़ने टीनुंश की लिए के अंदर करते यह नकलता तो प्लंजर को लोड्री करने के लिए भी है यहां पर की किट लगा हुआ है, pump kit और ओर इंस लगी हुई है, जो कि यहां पे लीकेज को रोपता है, यह देखिए, यहां पे यह लोकिंग प्लेट को मैं निकाल दिया, हम मैं इस प्रेडर को आपको खोल के दिखाऊंगा, तो इस प्रेडर को खोलने के लिए भी हमारे पास एक pump, यहां इसमें अंदर में ही पूरा हमारा pump kit लगा हुआ है, यह देखिए, यहां पे इस पेसर है, यह देखिए, इसमें पूरा pump kit लगा हुआ है, अलग-अलग, यह देखिए, पूरा, यह रवड के gas kit लगे हुए है, इसको पूरे को pump kit बोलते हैं, अगर यह हमारे कड जाते हैं, तो यहां से हमारा बाटर लीज होने लगेगा, तो जब भी यह कड़ जाएगा तो iskaooakोप नैया चेंज बरहना है ठीक है तो मै अब इसकों पंपेट को अंदर इसमें 5ग के अंदर फिट कर देता हूँ इस कोम ने आप पे अंदर टाल दिया अंदर फिट करने के बाद इसमें यह आपको इसपेशर डालना है इसमें भी आपको ध्यान रखना, इस लॉट बना हुआ है, यह हमारा pump kit की side जाना चाहिए, और फिर हमको यहाँ पर spreader को बापस tight कर देना है, अगर spreader भी जो हमारा loose रह जाता है, तो भी हमारा यहाँ से क्या करेगा, जो water रहेगा, वो leakage करेगा, ठीक है, अब यहाँ से हम दे तो यहाँ से इनलेट में लगे हुए है, और तीन लेटन वाल हमारे कहाँ लगे हुए है, आउटलेट में, तो यह क्या करेंगे, यहाँ पर water को आने देगा, लेकिन वापस नहीं जाने देगा, तो यहाँ से एक बार सब गोगे, slender के अंदर, जब discharge होगा हमारा, तो इस व आउटलेट से हमारी यह दोनों discharge pipeline जुड़ी हुई है, यहीं से हमारा यह overflow जड़ा हुआ है, और जो हमारा यहाँ पर एक सक्सन था, वह हमारा यहाँ पर inlet में जड़ा हुआ है, यह सक्सन पाइब है, ठीक है, यहाँ से हमारा इस क्रेंग केस का cover निकाल लेते हैं, यह cover हो ग हमारा connecting rod है, एक, दो, तीन connecting rod है, तीन connecting rod हमारा तीनो plunger के साथ connect है, यह जो plunger है, जब हम यह पुली गुमाएंगे, तो यह plunger हमारे यहाँ पर देखिए, यह crank shaft से ही move करता है, तो यह हमारा crank shaft हो गया, तो दोस्तों इस pump की जो बर्किंग है, यह pump कैसे काम करता है, वो मैं बदे का दो हो यह श ह़ा है, इस नगरे खाता हूँता है, आड़ अनका है, तो नगरे पार्ट हम ogóle हम में यहाँ पिडिन यह दो चार्ट है, वो मैं दो बर्किंग हरा हैूँते है, जो पिसको जो बररा है, ऊद़ है जोसर्ट है, जँद दूढसे हो यह दोर्ट हमारा बरा